आप सभी का बहुत बहुत सवागत है पढ़ाज के रिवालन यूटूब चैनल पर मैं TRS अपने इस YouTube चैनल पढ़ाज करता हूँ आज की कलास में बूस disturbance के लिए मैं जियोगराफिया नी भुगोल के मैं इंपोर्टन कुससर्ण से लेकर आचुका हूँ आपके 2023 की एक्जाम के लिए बहुत ही महत्पुड रहेंगे साथ में इसके answer भी लेके आये हुआ हूँ एक इसाब से देखा जाए तो आपके important question answer में लेके आये हुआ हूँ जिम विद्यार्थियों का आने वाले समय में एक्जाम है तो इस सभी important question answer उनके लिए बहुत ही महत्पुड साबित होंगे इसलिए वीडियों में आन तक आपको बने रहना है और सभी जितने में परसनुतर लेके आये हुआ हूँ सभी आपको देख लेना है वही नहीं से आपका अच्छा कासा paper आपका solve हो जाएगा आप पूरा का पूरा paper हो अपने exam में आप अच्छे marks उप्टेन कर पाओगे यह आपका paper के दिए हम बात कहें तो paper name है आपका physical geography जिसे हिंदी में बहुत तिक भुगोल कहते है paper जी निश्टी में सेम लगता बिल्कुल यही question आपके university में दोहरा जाएंगे यहाँ से मैं आपको सभी question answer दिखाए रहा हूँ आपके BA first semester के लिए आपका BA first year तो लेकिन first semester के लिए आपका geography नी भुगोल के आपके important questions है 2024-2024 के exam के लिए साथ में answer भी provide करूँगा जिससे इसका answer ढूने में कहीं भी problem मिनी होगी आपको और आप सभी important question answer देखको है अपने exam की तयारी को भी मजबूत करके अपने exam में अच्छे marks भी obtain कर सकते हैं यहां से मैं आपको सभी person उत्ता दिखात रहा हूं उससे पहले वीडियो को लाइक ना किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना किको मैं सब्सक्राइब कराता हूं जिसके अपने exam में अच्छे marks obtain कर सकते हैं इसके पहले person की बात करें तो आपका भौतिक भुगोल की पराकरित इसका भी से चेत्र करना है जो कि बहुत ही मातपरो person बन जाता है क्योंकि मैंने पहले भी बताए हुआ हूँ आपके paper से के names related बहुत सारे person आपके पूछा आते हैं दो person बिलकुल आपके exam में पूछा जाएंगे इसलिए भौतिक भुगोल आपके paper के नाम है तो इससरे पहला ही person बन जाता है कि भौतिक भुगोल क्या होता है इसका भी से चेत्र क्या होता है और इसका प्राकृत सब कुछ आपको देखना भाहे लोग में personal यह से आपको दिखाद रहा हो जो हम भौतिक भुगोल की यदि हम बात करें तो पिर्थभी का वरण करना है इसका यदे हम अर्थों की बात करें भूगोल पिर्थभी का वरण करने वाला एक विज्ञान है यहां से देखा जाए थे किसाब से इसके अंतर का धरातल के विवितत्तों के छेत्री वितरण का वरण मात्र ही नहीं अपित इसके स खाल नियुक क की जा सकती है पर आया सभी विद्वान ने भुगोल को पिर्थी का विज्ञान माना है और जर्मन दार्सनीक तथा भुग में डारसनीक सूसरा परिघतनाओर पंजी घरत बताया जिसके दोरा संपूर्ण विस्ट का बोध होता है ठीक है इतना आपको देख लेना है आप चाहे तो यहां तो भी आप तयार कर सकते हैं यह जो मैंने आपको पहला दिखा हुआ हूँ कि आपका जो भुगोल जो लैटिस भासा के जियो पलस ग्राफी से मिलकर बना हुआ है जि की सानल लिख दो कि बिलकुल आपके नंबर क्लिएर हो जाएगा कटेगा नहीं अबी नंबर घंतर के प्रिथी के धरातल तक समित कर दिया गया था बुश्क के अनुसाद धरातल के ऊपड़ी ओवाई वैवंडल की निचले भाग मेही वनस्पत पराड़ी और मानौ जकत से सभी परिघटनाय केंद्रित होती है फिरिंच एवं टिवाट ने भी भुगोल की को पिर्थवी के धरातल का विज्ञान ही कहा है इस एक साब से देखा जाए तो पिर्थवी के धरातल का विज्ञान ही है भुगोल आप ऐसे भी कह सकते हो पिर्थवी के धरातल को ही यानि भूगोल कहते हैं होम्स ने भी बताया है कि भूगोल को मनुस्त के संग्या देते यानि मनुस्त के निवास स्थान का अध्यन बताया है सभी जितने भी आपके अर्थ सास्तरी हैं जितने भी आपका जितने दार्शनिक हैं सभी ने अपनी अल पर अगला परसन बहुत ही most wanted है इसकी हम देखेंगे जोला मखी क्या होता है इसके परकार बहुत ही most आपका person बन जाता है एक साब से देखा जाए तो जोला मखी की थे हम बात करें तो जोला मखी जो है साबडी कर्थ में यहां भरम होता है कि जोला मकी से आग की यानि लप्टे बाहर निकलती है वास्तों में जोला मकी से निकलने वाला जोलन सील गैसों के कारण आग की लप्टे का भरम हो जाता है और कुछ लोग जोला मकी का अफ़िपराज जोला मकी से निसत्र यानि लावा के जमाव से उत्पन सक्कवाकार बात को जोला मखी किरिया का प्रोगाम या परतफल होता है यहां से डिफिनेशन आपको बहुत सारी मिल जाएंगी दो डिफिनेशन आउर यहां से लिखी हुई जो आपको डिफिनेशन दी हुई हूस ने जो आपका भूकम भाई भूपडल के वेच्छित रहे जिसमें जोला मखी पराया एक गोलाकार छिद्र होता है जिससे होकर पिर्थवे की अतेंत यानि तब्त भूगर्ब की गैस जल तरल लावा गैस यानि खंड आद भूपडल पर निस्वस्त होते हैं अब भूकम यह आपका जो दिया हुआ जोला मखी होता क्या है जोला मखी जो होता है किसाब से देखा जाए तो पिर्थवे की नीचे से एक गैसो का एक विसाल इसका भंडार भी कह सकते हो एक जब भी जोला मखी उत्पन होती है तो वहां से बड़ा से गड़्धा माफिक बन जाता है और इसमें गैसे निकलती है यही आपका जो है जो अला मखी कहलाता है अगले पर्सक्राइब बढ़ेंगे जो कि आपका दियावा की भूकंब से आपका समझते हैं एक हिसाब से देखा जाए बहुत ही मातपुड़ परसन आपका बन जाता है भूकंब भूकंब भी परसन पूछा या आता है लोग में भी कि भूकंब आपको भारत में भूकंब आपको इतनी डिफिनेशन तो आपको कमपल सरी आपको पता ही होनी चाहिए पराकरतिक कारणों से जब पिर्थवी की सता कापने लगती है तो उसे हम भूकंब कहते है इतनी डिफिनेशन आपको याद कर लेना है ठीक है यदि या लोग में परसन पूछाएगा तो आपको यहां से लिख देना है समानता भूकंब दो सब्दो यानि भू पलस कमपन से मिलकर बना है जिसका आर्थ होता है पिर्थवी का कापना या कमपन अथा पिर्थवी का आकसमी यानि अचानक हिलना ही भूकंब कहलाता है जाहे तो यहां तक भी डिफिनेशन तेयार कर सकते हैं समान यता है जो भुकंब सब्द do 3 सब्दों से मिलकर बना हुआ है भुपलंस कंपन्न से बना हुआ जिसका अर्थ होता है पिर्थभी का कापना यँ A. अपका भुकंब कीहलाता ठीक है इतनी आपको पता होनी चाहिए अगले परस कुछ बढ़ेंगे यह परसन बहुत ही इंपोर्टन है इसको विल्कुल आपको त्यार कर रही ना है ठीक है चटान क्या होती है चटाने क्या होती है बहुत ही मोश्ट इंपोर्टन कुस्टन से इसको भी हम देखेंगे अधा हम तो बात को अब यदि लोग में पूछा जाएगा परसना बना बना कर भी यह बसने से लेख सकते हो ठीक है पृत्वी की सता का निर्मार करने वाली रचना समगरी को चटान कहा जाता है इतने रिफ्रेशन तियार कर लेना है समानी रूप से चटान सत्य का परियोग किसी कठोर होते है अधिकान से चटान शालिब किस्जों प Soccer छोठी होती है अन्यागस का पेच्छों सॉभाविक होता है इन खर अनिर्में रासानीक तत्यों का योग्ग रहता है पर्तेक में 1 से अधिव खर द худेशन सिंवी braking को sense थिक अभी आपको यहांसे में इसके परकार की भी बात करूंगा क्योंकि ये परस्यों पूझा जाता है कि चट्डाने का होती है अभी आपको ग्राण कर देकर और रुपा अंतरी चट्टाने, तीनों चट्टाने होती है, ठीक है, चट्टाने, तीन परकार के होती है, ये तीनों के बारे में, ये लोग में पूछा जाएगा, तो आपको क्यारना क्या है, इन सभी के बारे में आपको हाइटिंग छोड़ छोड़ के आपको लिख देना, इसके अंतरगत की चटाने होती के कौन सी है ठीक है वरांट करना पढ़ाएगा ठीक है चटाने और इसके परकार मैंने बता दिया तीन परकार के होती है फ्यगले पर स्कूर बढ़ाएंगे सूर्थ आप क्या होता इसके बारे में देखेंगे सोड में इसके बारे में आपको तियार कर लेना है यहां से टिवाड ने के अनुसारिस की तहम बात करें तो लग तरुंगों के रूप में संचालित एवं यहां से दिया हुआ है एक लाग चीहासी हजार मेल परत सेकंड की रपतार से भरमण करती वी धरातल पर पहुचने वाली या यहां यहीं साइय की उर्जा को ही सूरत आप कहते हैं सूरिया तब कहते हैं इतना आपको देख लिना है अगले पर स्कुन बढ़ेंगे चक्रवात अथा परत चक्रवात में अंतर क्या होता है सबसे पहले देखेंगे चक्रवात इन दोनों की डिफ्रेशन आपको पता होनी चाहिए पहले बात तो कभी इन दोनों की क्या होता है कि इसकी डिफ्रेशन नहीं पूझ लेता है दोनों क अंतर की बात करें यहां तो चक्रवात में निम्नदाब केंदर में होता है अतेव हवाय बाहर की और चलती है जबकि परत चक्रवात में हवाय केंदर की और चलती है चक्रवात में क्या होता है जो हवाय होती है यह बाहर की और चलती है और परत चक्रवात में जो है केंदर की यानि अंदर की ओर चलती है यह जिसकि दूसरे अंदर की बात करें तो चक्रवात में मौसम वर्षा यूग तो होता है वर्षा के लिए वर्षा का संतरप्त होकर यानि संगनित होना अवस्क होता है और सांग के बाद वाइव को ठंडी होने पर संगनन परारम हो जाता है यानि वर्षा होने के लिए वाइव का उपर उठना अवस्क होता है वर्षा तीन परकार के होती ही मुकटा यानि वाइव तीन परकार से उड़ती है इस वर्षा के ल में पूछा गया कि वर्सन की बात करें तो जब एक स्थान तक संगुचन तथा दूसरी इस्थान तक तना होता है तो खिछाव अतितीब्र होने के प्रवर्व भूपरस्ट की चटाने मुडने के अत्रिक्त तूड भी जाती हैं तो इस खिछाव के कारण वलन निर्मित होता है तथा तनाव के दरारे तनाव में तनाव से दरारे तथा संधी बन जाती है कठोड़ चटान के वले के तल को यह भर्सन तल कहते हैं इसंतर आपको देख लेना है किसाब से देखा जाए इसकी डिफेर्शन आपको तियार कर लेना तोड़ासर से मुड़के तूट जाना भर्षन कहलाता है ठीक है इतना आपको देख लेना आप ये अगले पर स्क्रिट बढ़ेंगे अप वा परतिरूप आप इसके बने आपको देख लेना वेसी पर्षन पूछा नहीं जाता लेकिन एक बार देख लेना है किसी भी परदेश या छेत्र अधर थारबनी के नुसार देखे तो अप वा परतिरूप के आज से उस विसेश यूजना से होता है जिसका निर्माड एक नदी की धाराओ द्वारा सम्मिलित रूप से किया जाता है ठीक है इतनी आपको देख लेना पर स्क्रिट बढ़ेंगे चक्रवाद क्या होता है चक चक्रवाद की बात करतो समान रूप से चक्रवाद निम्न वाईवदाब का केंद्र होता है जिसके चारों तरब संकेंद्री सम वाईवदाब रेखे विस्तित होती है तता केंद्र से बाहर किया और वाईवदाब बढ़ता जाता है इसके प्रड़ाम सुरो परित के चारों और हवाय चलने लगती हैं प्रित्वे के गुर्ण के कारण इनकी दिसा उत्री गुलार्थ में गाड़ी की सुई के विपरी तथा दच्छडी गुलार्थ में अनकूल होती है यदि जलवाई हुथा मौसम के चक्रवात का परियाबत महत होता है क्योंकि इनके द्वारा किसी भी इस्थान की वर्स्ता तथाताबमान को परभावित किया जा सकता है चक्रवात को मैंने पहले भी बताया हुआ था चक्रवात जो होता है चक्रवात में क्या होता है इसमें जो हवाय होती है ये केंदर से बाहर की और चलती है और परत्य चक्रवात क्या होता है ये केंदर बिप्रिद होती उसमें क्या होती चक्रवात में हवाई जो बाहर के ओर चलती इसमें अंदर के ओर चलती हवाई इसलिए बिप्रिद ही हमेशा रहता उसके इसके बात करें तो यहां से लिखा भी हुआ है उसके वाईवदावियों का केंद्र होता है जबकि परित की और निम् उसमें जो रहता है पार्डे कलाड़ी रहता ठीक है फिर अगला परसन आपका दिया वाज सागरी लवरता क्या होता है एक साथ से देखा जाए बहुत ही मातपुड़ आपका परसन बन जाता है परसन बिलकुल आपके पूछा ही जाएगा इसके बारे में आपको स्वेसल तयार कर लेना है आप चाहे गूगल भी कर सकते हो सागरी लवरता क्या होता है इसको परभावित करने वाले काराग आपको फैक्टर भी देख लेना है आप गूगल इस परसन को अपको लेना है क्योंकि बहुत ही मादपूर परसन है यहाँ सब सागरी लवरता की डिफिरसन हैं से मैं बताएद रहूं आपको यहाँ सब प्रोफेसर रवेंदर सिंग का मानना है कि सागरी अनितल के भार एवाम उसके घुले हुए पदार्थ के भार के अनुपात को सागरी लवरता कहते है ठीक है इतनी आपको इफिरसन तियार कर लेना है सागरी जल के भार तथा एवाम उसमें जो घुले हुए जो पदार्थ है बहार के अनपातों को ही सागरी ले वड़ता कहते हैं इतनी आपको डिफिनेशन तियार हो जाएगी असानी से अगला परसंदिया वहाँ भू संतुलन क्या होता है बहुत ही महात्पड़ परसंद की साब से देखा जाए तो अधि हम भू संतुलन की दिम बात करें तो धरातल पर परवत पठार मैदान तथा जीले इस्थितिया पाई जाती हैं जिसमें उच्छा वचन में काफी अंतर पाई जाता है फिर भी ये आकर्तिया एक निस्यत नियम के अधार पर धरातल पर इस्थित हैं इस परकार भूतल मे आसंतल भागो अर्थात धरातल के बड़े बड़े उचे उठे भागो जैसे आपका पठार हो गया परवत हो गया तथा नीचे धसे भागे जैसे जील हो गयरा मेके मद्ध इस्थिता की दसा को ही भू संतुलन कहते हैं एक हिसाब से देखा जाए तो इसमें कहने का मतलब क् इसके अदम साधान सब्दों में बात करें तो यह आपका जो पठार यानि परवत ऊपर के जो हिस्सा तथा नीचे धसा एक सबसे देखा जाए यहां से धरातल के जो बड़े बड़े उचे उचे उठे जो भाग है धरातल जो है इसके जो बड़े बड़े उचे उठे जैसे जील हो गया तालाव हो गया इसके इस्थिरता जो इसके मद्ध जो इस्थिरता रहती है कि दसा जो होती यही आपका भू संतुलन कहलाता है इतनी अब लिख देगो तब भी आपको डिफ्रेशन राइट रहेगी नंबर पूरे आपके मिलेंगे यहां से रिवाड ने भी इसके इसके इस्थिरता की दसा कोही भू संतुलन की दसा कहते हैं कोई भी दिखकन नहीं आपको तैयार कर लेना असानी से अब लिख भी सकते हो इसकी डिफ्रेशन अपच्छा क्या होता है एक सबसे देखा जाए आप बहुत ही मातपूर पर्सन बन जाता है चटानों के अपने हिस्थान से तूट कर विखरने या नस्ट होने की परकिरिया को अपच्छा कहते हैं एक ही बार में पर्सन तयार याद हो जाएगा कोई भी दिखकन नहीं होगी चटानों के अपने हिस्थान से तूट कर विखरने तथा नस्ट होने की परकिरिया को अपच्छा कहते हैं कतम यहां से रवींद्र ने भी स्किट्फिंसन दी ही है चटानो पर्सन के दिया हुआ वहिव रच क्या होती है इसकी भी हम चर्चा करेंगे ऐसे बात करें तो वहिव रास वीसे पर्सन पूछा की पूछा नहीं जाता लेकिन यहां से एक बार देख लेना आपको फैसके गाने तथा विस्तित भाव को कहते हैं जिसमें विभिन उचायी त स्थिखी तंतर भी पूछ लेता है जो मंडल क्या होता है परिस्थिखी तंतर की बात करूंगा ऐसे सब से पहले में जय मंडल की बात करूंगे कि जय मंडल होता क्या है जिव मंदल सब्द का परयोग विर्थवी में उस भाग के लिए किया जाता है जो की जीवन के विभिन, स्वरूपों का आवास तथा वर्गी करान की द्रेश्ट सया तीन भू मंडल द्रश्टो का यहने इस्थन मंडल और आपका जल मंडल तथा वय मंडल के अलावा है ठीक है इतना आपको बिलकुल देखी ही लेना बहुत ही मां प्रॉपर्शने के साब से देखा जाए तो इतनी आपको डिफिनेशन तयार होनी चाहिए आपको इतनी देख लेना इसकी डिफिनेशन रूसी भी ज्यानिक यहां से वाड डस्की ने भी 1919 में जिव मंडल का सब्धका पर्थम बार पढ़ियों किया हुआ था एक बार पढ़े लेना है आप जिव मंडल के बारे में आपको गूगल कर लेना एक बार पढ़े लेना इसक अगले पर स्कुल बढ़ेंगे जो कि आपका दिया हुआ है बालू का स्थोप क्या होता है एक इसाब से देखा जाए सोड में परसन आपका पूछे जाने कि इसकी संभावना रहती ज्यादा इसके हम सोड में पूछेंगे देखेंगे इसके बारे में यह पवंद द्वारा गाटी बेसाँ कि आपका हिमारी अप लूइब से देखा जाये तो लेकिन यह भी देखेंगे इसके परभासा की बात करें एक बार यहां से देखेंगे इसकी डिफ्रेशन जैसी घाटी का आकर एंगरेजी वी क्या अच्छा होता है क्योंकि ऐसी आकरित पहाड़ों भागों में अधिक बिस्कित होती हैं ऐसी घाटी के किनारे उचे तथा खड़े-ढाल वाले होते हैं य इस तास आपको देख लिना है गोखुर जील क्या होती है इसके बाड़ में देखेंगे जो की बहुत हुझ महात पूड़ों ये भी आपका पर्षन है यदि हम गोखुर जील की बात करें तो जब विसर्ब का मोड निरंतर बढ़ता है तो निरंतर आमने सामने के भागों मे कटाओ होता रहता है और इससे कुछ समय पस्चाद विसर्ब के कोने वाले किनारों आपस में मिल जाते हैं यहां नदी जब सीधे बहने लगती है तो विसर्ब का विसाल मोड वाला भाग गोखुर या धनुस की भात जील की रूप में सेस रह जाता है यहां मुख नदी के अलग हुआ भाग आएसे यानि विसर्फ विसाल विसर्फ एवं गोखुराकार जीलों की यानि आदर से दसाए मिसी सीपी नदी की निचली घाटों में पाए जाती है इस तरफ आपको देखे लिए बहुत ही मैंत पुड़ागे को एकिसे देखाजा जाए तो परस नहीं एक बार पढ़ह ले ले लेनए इसको रोख के बीडियो को वहां गड़े बना देते हैं, ऐसे गड़े में बर्फ से हट जाने के कारण पानी भर जाता है, इसे ही टर्नजील कहा जाता है पी अगले पर स्क्राइब बढ़ेंगे, जो कि आपका दिया हुआ बायोम क्या होता है बहुत ही मात-प्रोपर्शन, 100% आपके अग्जाम में देखने को मिलेगा या तो पूझ लेगा बायोम क्या होता है, या भी पूझ लेगा जियोम क्या होता है तो उन्हों ध्यान से देखेंगे, बायोम और जियोम एक ही चीज़ है कुशन का एक ही उत्तर आपको लिखना है, कोई भी दिक्कत नहीं है इसको तयार करो, 100% आपके अग्जाम में देखने को मिलेगा या तो हम बायोम की बात करें तो, बायोम क्या होता है देखें, बायोम की यहां से बहुत सारे डिफ्रेसन दे हुई है आप चाहे तो, यहां से भी तयार कर सकते हैं, यहां तक की चले ही का, यहां से देखते हैं इसकी हम परिवासा बायोम इसलियत था जलिया आवास का एक ऐसा छेत्र होता है जो विशेस परिस्तकी विशेस्ताओं के आधारपा भूपटल के अन छेत्रों में पर्थक होता है, बायोम को समानता, जनि इस थलिये भागों के बादब एम पराड समधाय का परिस्तकी रोह में अधन किया जाता है, और बायोम से पराज इवन से है, समंधी पराड यूद थ इसकी डिफ्रेशन दिवी है, बायोम जो है परित्वी की वरहत परियावरण ये कठिबंध हैं, जो कि पोईसपस्ट पादब आवरण द्वारा चिनित होते हैं, क्लेमेंट ने इसकी डिफ्रेशन दिवी है कि बायोम में जैयो समू होता है, जो कि भागोलिक सीमाओ में एक दो बार आपको पढ़े ना है, आपको सोड में बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा, तीन नमबर देखे जाएगा, तीन से चार नमबर, अगले परस्ट को बढ़ेंगे, भूपरपट्टी क्या होता, जिसे करस्ट भी कहते हैं, तोनों परस्ट पूछे हैं आएंगे, भूपरपट्टी पूछ लेगा, अपको एक ही रहेगा, पिर्थवी की उपरी भाग को भूपरपट्टी या करस्ट कहते हैं, कोई भी दिक्कन नहीं, वह मंडल का जब आप अध्यान करोगे, एक साब से देखा जाये तो भूपरपट्टी आपको मिल जाएगा उसमें, ए देखोता है, उपरी भूपरपट्टी ये होती, निचली भूपरपट्टी, रोग के वीड़ो एक बार अध्यन कर लेना है, तो वीड़ो ज्यादा लंबा चला जाएगा, अब आगने चटाने क्या होती हैं, ये कितने परकार क्यों होती हैं, बहुत ही मातपूर परसना की ह इसका आर्थ होता आगने, पिर्थवे के भीतर भागों में आंत्रे किरिया द्वरा पिर्थवे के ऊपरी पर या धरातल जब पिघला हुआ पदार्थ ठोस रूप धरार करता है, तो आगने चटाने बनती हैं, पिर्थवे के भीतरी भागों में, आप चाहे तो यहां तक जोड़ा मुखी के मुख से बाहर आता है, तो उससे गैसे निकलती हैं, निकलती हैं, निकल जाती हैं, और दरव पदार्थ लावा कहलाता है, और मायगमा और लावा के ठंडे होने पर चटाने बनती हैं, यहां तक आपको डिफेर्शन देख लेना है, बहुत ही मादबर प जाले तो जब नदी के मार्ग से कठोर चटान या जो बांध होते हैं, आने की लंबवा धाल बन जाते हैं, तो ज़रना परपात बनता है, यहां तक आप डिफेर्शन तियार कर सकते हैं, सेयोगत राज, कनाडा की सिवापर इस्थित ज़रना पूर भी बहुतनी आपको डि है, जो ढाल होता है, यही आपका ज़रना या परपात कहलाता है, ठीक है, अगले परस्कुल बढ़ेंगे, यही ज़रना जो होता है, खिसाब से देखा जा, पहाड़ों से जो जलाता है, उसे भी ज़रना कहे सकते हैं, जो पहाड़ों से नीचे गिरता है, तो कहीं न कहीं व होता है इसके बार में हम देखेंगे यहां मंडल की सबसे नीचली परत होती छोब मंडल जो होता है आपको मंडल की बारे में आपको देख लेना है इसकी कितनी परते होती है सभी के वारा साग्रिय जल के संचलन या गत उत्पन होती है इन सक्तियों की परभाव से कभी साग्रिय जल आगे बढ़ता है तो कभी पीछे हड़ता है और वह नदी के जल की सता अपना इस्थान नहीं छोड़ता है वरण साग्रिय जल के आगे बढ़ने तहां पीछे हटने को साग्रिय ज बहा जाता है आपको जो एकसाब से देखा जाए तो सागरिये जो जल होता है यह जब जल इसका जो होता है कभी आगे आता है तो कभी पीछे बढ़ता है एकसाब से देखा जाए यह जो होता है इसे ही आप तरंग कह सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अगले परस्ट बढ़ाएंगे महा सागरिय तरंगे क्या होती है महा सागरिय यहां से महा सागरिय धाराय दिया हुआ इसके बड़े में देखेंगे कि महा सागरिय धाराय क्या होती है प्रोफेसर रवीन सिंग ने इसके डिफिरेसन दी हुई है धाराय जो होती हैं सागर में जल के एक निस्चित दिसा में परवाहित होने की गत को धारा कहते हैं या ठीक उसी परकार सागर में परवाहित होती है जिस परकार इसलपन नदिया परवाहित होती है धाराय जल को गत परदान करने में सहायक होती है और महा सगरी धारे आनेक आर पर तदिशा के अधार पर धारा के कई रूप होते हैं इतना आपको देख लेना हैं आपको इतनी ज़रूर पता होनी चाहिए अगले पर स्क्राइब पढ़ाएंगे जो और भाटा किसे कहते हैं सभी को पता होगा आप लिख सकते हैं समुद्र का जो जल होता है ऊपर उठने क को जो और कहते हैं जो उठता है समुद्री लहरो जिसे लहरे कहते हैं ओपर उठने को जो और कहते हैं नीचे गरने को भाटा करते हैं ठीक है आप इस तरह से देख लेना इसके आपको दिफिर्शन पढ़ा देना फिलार कि यहां से अगले पर स्क्राइब बढ़ाएंगे ए कुंसे महासागरी ने पेच्च कहा जाता है प। जो और भाटा किसे कande हैं कितने परकार क्योंते पर्सटर ना है इसको बिलकुल भी नहीं छोड़ना आ है त्यार करना है ठीक है कि महा शागरिय संसाधन गया हम बात करें ना जो कि मांब पूल रहता है कि जो इसके लिए करता है साइग सथा के त्यार कर लेना है ठीक है अगले पर स्कूर बढ़ेंगे परवाल भित क्या होता है बहुत ही मातपर परशने के साब से देखा जाए तो चलेगा परवाल भित हम देखते हैं परवाल महा सागरों से मिलने वाली चूने की एक एसी चटान होती है जो मूंगे या कोरल और होता है जो अपने चारो और एक चूने का जील बना लेता है और यहां अपना भोजन सागरे जल से पराप्त करता है परंतो जब एक परवाल मर जाता है तो उसके तो उसके यानि खोल के ऊपर दूसरा परवाल अपना खोल बनाने लगता है या भी बना लेता है और धीर धीर एक करके अनेक परवाल बढ़ते जाते हैं इस परगिरिया के में लंबे समय तक एक बिस्तिरत भित्य बन जाती है इसे ही परवाल भित्य कहते हैं आसा करतों आपको समझ में आ गया होगा बहुत ही माधपूर परसन एक पर पढ़ लेना है आसानी से अब लेख सकते हो इसकी डिफिरेंशन है त्यार कर लो कोई दिक्कन नहीं जब परवाल भित्य का आकार घोड़े के नाल या अंगूठे के आकार का हो तो उसे एटाल कहा जाता है ठीक इतना आपको त्यार कर लेना है अगले पर शुरू बढ़ेंगे एटाल के परकार देखेंगे यह तीन प पाया जाते हैं और दूसरी परकार की वहाव लेकार एटाल जिसमें के मध्य दीप पाया जाता है और तीसे परकार यह तो नहीं होता परंतो बाद में तलचत द्वारा इसका निर्मार हो सकता है यह गले परसु बढ़ेंगे भूकम से आप क्या समझते है भूकम के जो एस ह कहते हैं भूकम कंपार जो होते हैं इसका भी आपको औरान करने को पूछ लेता है भूकम most wanted questions हैं बिल्कुल आपके exam में देखने को मिलेगा इसको बिल्कुल नहीं मिस्करना आपको इसके कारक क्या होते हैं इसको भी हम चर्चा करेंगे पहले भूकम पर देखेंगे का चानक से काप चाना भूकम करनाता है आगे मैंने बताया है याद हो गया होगा इसके देख लेना है ठीक है यहां से आपको डिफेशन इसकी देख लेना है बहुत साथी डिफेशन दीए वीडियो को रोक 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 आपको धन करना है ठीक है लोग में पूछा जाएगा परसंट 100% भूकम भूपिटल का कंपन अथवा लाहर है जो दरातल के नीचे अथवा उपर चटानों के ल द्वारा उत्पन होते हैं भूकम मैंने आपको बता दिया भूकम की डिफेशन अब इसके हम परकार देखेंगे कि कितने परकार क्यों होते हैं जैसा कि परकार की मैंने याद मबात करें तो यह लोग में परसंट आपको देखना भूकम की परवासा वीडियो को यहां भी र इसके परकारों के उट चरशा करेंगे इसकी riař कीम बात करें परकारों की तो दो प्रकार के होता है भूकम एक होता है प्राकितिक प्राकरत जैसा सबसे आउस को पता हो होते हैं रवी इसे में अपका भूकुम भी आता है यह प्राकरत्रिक आपड़ा है जो प्राक्रतUS द्वारा उत्तपन Smugman होता है इसके अंतरकतो को रिखदेना है ठीक है कोई भी दिककत नहीं है हम मानुई किरियाओ द्वारा भूकम की दिम बात करें आप परागरते के आप भूकम जानते होगी असानी से लिख सकते हो पहले हम भूकम मानुई किरियाओ द्वारा उत्पन भूकम की हम चर्चा करेंगे इन्हें बनावटी या क्रेतरिम भूकम भी कहते हैं ऐसे भूकम जो यही मकानों के टेबलों द्वारा रखा जाता है जो इनका कहना को तरब यह होता है जो मानव किरिद द्वारा जो भूकम होती है आपने देखा होगा सिटे बगारा में जो ट्रेने पटरिया होती है कहें कि उसके पास में घर भी होते है जब भी ट्रेने वो गुजरती है तो यह किसाब से देखा है आप कमपित होने लगता हो घार यही यह किसाब से देखा जाए इसका उद्धारण है कि मानो किरत जो होता है भूकम्ब यही इसका उदाड़ है, कम्पित होने लगता घर वही आपका मानो के लिए द्वारा ही भूकम है जैसे कि DJ का सवन बजने लगता तो ऐसा परतीद होता कि मानो जमीन हिलने लगी यह सभी मानो के लिए द्वारा ही आपकी भूकम है प्राकर्तिक भूकम पता ही होगा होगा जो अचानक से प्रतिवी के हल जाना जो प्राकर्तिक घटनाओं के द्वारा उत्मन होता है असा करतों आपको पूरी तरह परसन त्यार हो गया होगा आप लिख दोगे कोई भी दिक्कत नहीं होगी अगले परस्कुर बढ़ेंगे भू अभिनत अथवा भू उन्नत भू अभिनत अथा भू सननत क्या होता है इसकी विशाष्ठा देखेंगे बहुत ही मातपर परसन आपका बंचाता कि साथब से देखाएगा भू अभिनत या भू अभिनत और भू सननत क्या है डोने की डिफिशन देखेंगे एक एक Cable Lighting म देखे जें दिन भॐ अभिनत की याध्म बात करें तो ठीक है भू अभिनत के जलिये भाग होते हैं इसमें जल इसमें लगभं लिरंत और अवसात का जमाव होता रहता है इतनी आपको डिफेशन त्यार कर लेना है अभु सन्नथ की बात करें तो भू सुन्नत वे उतले जलिये भाव होते हैं जिसमें जल छटिये निपेच के साथ ही उसका तलियों में धसी रहती है जहिए कि दोनों आपको यहां से तियार कर लेला है इसके विष्यस्ता देख लेना है कि विष्यस्ता यहां से दी हुई है यहां से दी हुई है आपको डिफिनेशन एक बार पढ़ा लेना है वीडियो को रोक के अगले पर स्क्रीट पढ़ाएंगे हम डेवेज के अपर्दन चक्र की संगलपना बहुत ही मात्फूर परसन इसको बिलकुल आपको मिस नहीं करना है इनको तो आपको छोड़ना ही नहीं कर सकते हूं इसलिए मैं बता तो हूँ इसके पूछे जाने के संभावनों ज्यादा है वह बिलकुल आपको इस पेसली तैयार ही करना है जैसे डेवेज के मैंने बोला कि 100% आपके एक्जाम में देखने को मिलेगा और जो परसन मैंने बोल कि मोस्ट वांटेड है इल्कुल आपके एक्जाम को उनको त्यार ही करना है डेविस के अपरतन चक्र की हम संकलपना की दिम बात करें तो डेविस ने भगोली चक्री संकलपना का अपरतपादन 1899 इसमी में किया था उन्होंने कहा था कि भगोली चक्र समय की वह अबद है जिसके अंतरकात या उत्तिस्थित भुकंड अपरतन के पराकरन दोरा परभावित होकर एक आकरत विहील यानि सम्तल मुद्यान में बदल जाता है इन्होंने यहां तक कहा थे किसी डिफ्रेंस पराकरन दोरा समय का परभाव होता है उसी करन डेवित ने यहां परत्वादित किया कि इस्थल रूब सनजना पराकरन में समय का परत्वल होता है इन तीन कर रो यानि सनजना पराकरन में समय या वस्था को डेवित का चितरक भी कहते हैं वीड़ो को रोक कि आपको इसके ए अग्ले परस में बढ़ेंगे बलन क्या होता है एक एकTraff से देखा जाए हो आप ईसी एदिफन्स आगे दिखा दिया हूं बividad क्या होता है यह परसर्ण द्वजत्ब आपके अगले साँ परसन रिवीड हो था अब अधानुविन्श्टी में बहुत सारी उनुर्ष्ट्री में रिपीड हुआ था बलन और भर्सन क्या होता है भर्सन में आपको अगे दिखा दिया आप बलन क्या से डिप्रेशन देखेंगे और इसकी परकार भी देखेंगे बलन की बात करें तो पिर्थवी की आंत्रिक सकती हो दारा उत्पन 36 जैनि संचलन से जब चटानों में संपीडन की इस्थित उत्पन हो जाती है तो लहर नुमा मोड पढ़ जाते हैं इस सता के मोड के अनिů मौड को ही बलन कहा जाता है इतनी आपको ट ईरषन टेयर कर लेना है इसके परकार भी यहां से दे उन हैं इसके परकार की बात करें तो यह होता है बलन बाड़ी बाड़ी से दी हुई है परकार वहला आपका समयमित बलन होता है इसमें यह जो बलन होता है जब इसके अंतरकर आपको पढ़े लेना है और समयमित बलन एक दिगनत बलन और समयमित बलन यह सभी आपके बलन के परकार है ठीक है आपको देख लेना सभी परकार आपक बैस कि आपको देख लेना ना आसानी से लेकशकते हो कोई बे दिक्कन नहीं है बरति बलन अउननि बलन आपका पंखopalan और यहां से लास्टी दि हुई है खुला बलन और बंद बलन खुला बलन यहां से दिया भी हुआ है कि सभी हेडिंग आपको इसके नतरत आपको देख भी लेना है यह लोग में पूछा जाएगा जिससे अब आसानी से लिग सेके इसके परकार भी इससे नमबर आपकी पूरे यहां से मिलने के चैंसे से रहते हैं यह आपका हो गया आप यह अगले पर सुर बढ़ेंगे जो कि आपका दियावा है उसमें कटबंदिये चक्रवाद की उत्पत उसमें कटबंदिये चक्रवाद क्या होता है इसके बारे में देखेंगे ये करक तथा मकर रेखाओ के मद उत्पन होने वाले चक्रवातों को ओस्म कटबंदिये चक्रवात कहते हैं इतनी आपको डिफेसन तियार कर लेना है करक तथा मकर रेखाओ के मद उत्पन होने वाले चक्रवात को ओस्म कटबंदिये चक्रवात कहते हैं अब इसकी बिशस्थाइदेखेंगे उसमें कड़बं दियुक्त पूछता है उसकी बिशस्थाइभाइब की में अब इसके सब्सक्राइब करवाद को पूसमें कड़बंदि चकरवात कहते हैं ठेक इसकी विस्रेस्ता यहां से लिखी हुई है आपको देख लिना है उपने कड़बंदि चकरवात के आकार में परयापत अंतर होता है ये विभिन गथ से आगे बढ़ती है करवंदि जो आपके यो होती है चकडवात ये विभिन से आगे बढ़ती हैं और ये सागर ये चक्रवाद सागर के ऊपर तेज चलते हैं और ये चक्रवाद के केंद में वायुदा बहुत कम होता है इसके केंद में और उस कड़बंदिये चक्रवाद के विभिन इसास आपको इसकी सभी आपको विसरस्ता आपको देख लेना है ठी बहुत ही मात प्रपॉर्शन है इसके बारे में यहां से हम देखेंगे एक हिसाब से देखा जाए तो इसे सोर विकरण भी कहते हैं और यहां तो अब यहां से दिखेंगे त्यार करना है सूर से वाइमंडल में निरंतर विकरण उसमा को सूरताब कहा जाता है चाहे तो अब यह डिखेंगे यहां से वाइर ने बहुत ही प्रपॉर्शन देखेंगे अज्ड़ कहते हैं मार्टिन ने भी इसके डिखेंगे दिखेंगे की सूर से विकरित उर्जा बहुत होती है विसे इस नाम सूर वितशाब कहना है इन्होंने कहा है कि सूर की जो किरोड़े पिर्थभी पढ़ते हैं इसी को सूर विताप कहते हैं और इसी को ही सूर तब कहा जाता है ठीक है इसके परभावित करने वाले कारक क्या होता है सूर तब के सूर या तब के इसके चार कारक है यहां से निमने कारक दिये हुए हैं अकांचे स्थित वैंवंडिले की मोटाई दिन की लंबाई जल्द धल्का वितरान ठीक है आपको देख लिना है अगला परसन आपका सोड में देखना है हिमोर जिसे मोरेयन्स भी कहते हैं इसके बारे में देखेंगे दोनों एक ही चीज होता है द करिवान करता है इन पनार्थों को जब हिम्नत बहाकर नहीं ले जा पाता है तो उसका निपेच हैं निशेफ हो जाता है और हिम्नत द्वारा應該 दार्थों के निशेफ को को ही ही मोर कहते हैं इतनी आपको डिफेसन तयार कर ले नेना है ठीक है बर legitusi का दियावा है पराथमिक तरंगे क्या होती है इसके वड़े में एक एक लाइन में कुस्ण देखेंगे प्राथमिक तरंगे जो होती है या तरंगे भूकम पतल से उत्पन होकर धरातल पर सुरपर्थम पहुचने वाली तरंगे होती है इसलिए इन्हें प्राथमिक तरंगे कहती है यह जो तरंगे होत है ठीक के प्रात्रीं तरंगों को पीठ भी कहते हैं जो ॥ जो तरंगों के बाद तरंगे कहते हैं कोई भी दिख्कत नहीं है सबसे देखा जाए किसी निश्यत आपमान तथा निश्यत आयतन में बिद्दमान जलवायो की मात्रा तथा उसी तापमान तथा आयतन पर वायो की जलवास धारन करने की छंता के अनपात को ही सापेच आधरता कहा जाता है ठीक है इतनी आपको डिफेंशन तियार कर लेना है अगले पर सुर बढ़ेंगे लास्ट में परसन आपका पचा हुआ है ये लोग में परसन पूछा जाता है इसके वारे बिसेस आपको तियार देख लेना है हिमानी के कारत था उसके निर्मित इस्थल करना है इस्थल करतियों का पहले हिमानी की बात करेंगे हिमानी क्या होता है हिमानी जो होता हिमानी बर्व की नदी है हिमानी जो है बर्व की नदी है यहांसे लोबेन ने इसके बारे में कहा हुआ कि यह बर्व की एक नदी है और यहां से वार्शेटर ने भी कहा हुआ कि हिमानी हिम की एक ऐसी रास है जो धरातल पर संचे के इस्थान पर धीरे धीरे खिसकती है आपको इस तरह से देख लेए ना जिसके आप यहां तक बीडियो को रोग कर भी आप यहां से अध्धन कर सकते हैं कोई भी दिक्कर नहीं कि नीजी जिन छेतरों से बर्फ या बहती है ऐसे भाग या ऐसे सभी भागों में भूम का खरोच एवन विशेज परकार के संसोधन होते रहते हैं किन्द जब हिमानी या बर्फ निस्कित घाटी से बहती है तो इससे परदेशों के अनेक परकार की इस कृतियों का निर्मा से तूट के गिरेगी तो वहां कोई न कोई सेब बन जाता है चाहे कोई भी आकार का बनना इता हो इस्थल कृतिया बन जाती किसा आप से देखा जाए जो यह हिमानी जो है यह बर्फ ही है कुछ और नहीं है इसका तूट तूट कर यानि विखंडन होकर अलग गिरना या फ से दे हुई हिमानी की हिमानी यानि जो बर्फ होता है जो खिसक जाती कहीं कहीं यू अकार की घाटी बना देता है बर्फ खिसक गई वहां से तूटके आपकी विखंडन की घाटी बना दिया कहीं से बर्फ टूटी थोड़ी से लटका हुआ भाग दिखा रहा तो लटकती इस तरह से आपको कोई भी दिख्ण नहीं बर्व की बारे में आप इसके इसली करती है, अवर असली से अपने ही अनसवार भी लिख सकते हो, कोई भी दिख्ण नहीं है, कईकई गढ़्धा हो जाता है, यह भी आपकी अकर्टिया एक हो गई, असा करता हूं यह भी परसन आप आपके semester की exam की तैयारी कराता हूँ वाल semester की, मिलता हूँ वीडियो गिले तब तक सभी को, thank you watching this video.